Hello Friends, Welcome to our Channel The Value Knowledge जिसमें हम आपके लिए कुछ ऐसा important knowledge लेके आते हैं जो आपको आपके personal और professional life में आगे बढ़ने में help करता है और दोस्तो अगर आपको इक competitive exam के लिए preparation कर रहे हो तो आज हम आपके लिए कुछ ऐसे questions लेके आये हैं जो बहुत सार exams और interviews में पूछे गए हैं और आगे जाके भी पूछे जा सकते हैं तो चलो फिर दोस्तो शुरू करते हैं कुछ ऐसे 10 questions जो आपको कोई भी exam और interview क्लेर करने में मदद करेंगे तो दोस्तो सबसे पहला जो question था जो हमने पिछले वीडियो में पूछा था क्रिकेट उडियाए में सबसे ज़्यादा run-out होने वाले batsman कोन है और इसका answer है दोस्तो Marwan Attapattu जो की स्रीलंका के player है तो बहुत सारे लोगों ने इसका answer सही दिया आपका knowledge सच में बढ़ रहा है हमारे वीडियो ऐसी regular है देखते रहो जिससे आपका IQ और बढ़ेगा वह क्या है जो नीचे गिरने पर तूट जाता है और पास लाने पर दुबारा अपने आप जूड जाता है तो दोस्तो ये भी एक general knowledge से related question है यहाँ पर भी आपका IQ टेस्ट होगा आपको थोड़ा अपना common sense लगाना पड़ेगा और इसका answer है दोस्तो mercury याने पारा एक नेपालीज रुपी की किमत कितने इंडियन रुपीज है तो दोस्तो जनरल knowledge से related ये एक और important question है बहुत सारे exams और interviews में इस तरह के question पूछे जाते है और इसका answer है दोस्तो 0.63 रुपीज तो दोस्तो इन currencies की value हर रोग change होती रहती है और जब भी आप कोई exam और interviews के लिए जाते हो तो सारे currencies की value ठीक से check कर लो ताकि आप अच्छे से answer दे सको next question एक पहली है जरूर होने जाहिए इसका answer है दोस्तो shirt याने कमीज English का एक ऐसा शब्द बताईए जो UND से शुरू होता है और UND पे ही समाप्त होता है तो दोस्तो ये भी एक common sense का question है यहाँ भी आपका IQ test होगा आप बहुत सारे interviews में इस तरह के questions पूछे जाते हैं ये एक trick question है और इसका answer है दोस्तो underground तो दोस्तो इसे आप ठीक से याद करके रखो ताकि आप कोई भी interview और exam में answer दे पाओ वहाँ कौन सी चीज है जिसे आत्मी छुपा कर चलता है और और आउरत दिखा के चलती है तो दोस्तो common sincerity ये एक और important question है यहापी भी आपका IQ test होगा आपको थोड़ा सा अलग से सोचना पड़ेगा और इसका answer है दोस्तो परस next question है एक पहली रात को जो मुझे काम दिया जाता है उसे मैं सुबह उटकर रोज करता हूँ लेकिन फिर भी लोग मुझे पर गुसा करते है तो दोस्तो ये पहली बहुत सारे exams में पूछे गई है और इसका answer है दोस्तो अलाराम इंडिया की सबसे पहली movie कौन सी है तो दोस्तो general knowledge से related ये एक बहुत important question है बहुत सारे exams और interviews में इस तरह की question पूछे जाते है और इसका answer है दोस्तो राजा हरिस्चंद्र तो दोस्तो ये movie पे आप और भी research करके रहो क्योंकि इसके related बहुत सारे questions बहुत सारे competitive exams में regularly पूछे जाते है ऐसी कौन सी चीज़े है जो हमें पूरी जिंदगी में सिर्फ एक बार ही मिलती है तो दोस्तो common sense related ये question है बहुत सारे exams में इस तरह के question पूछे जाते है ये trick question है और इसमें आपका IQ check होगा इसका answer है दोस्तो जवानी और बुड़ापा जो हमें life में सिर्फ एक ये बार मिलता है और आज का last question वह कौन सा प्रानी है जब दुखी होता है तब लाल रंग का पसीना छोड़ता है तो दोस्तो general knowledge से related ये question है बहुत सारे exams और interviews में ये पूछा गया है और अगर आपको इसका answer आता है तो आप हमें comment box में लिख के बेजो अगले वीडियो में हम इसका answer देंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि किसने किसने इसका answer सही दिया तो दोस्तो ये थी कुछ ऐसे 10 questions जो आपको कोई भी exam और interview crack करने में मदद करेंगे इसके अलावा दोस्तो हमारे चैनल पे हमने आपके साथ बहुत सारे ऐसे जीके के questions, common sense के questions, IQ के questions और बहुत सारा general knowledge शेर किया है ये सारे information आप हमारे playlist में जाके देख सकते हो इसके अलावा दोस्तो अगर आप घर बेटे पैसे कमाना चाहते हो तो हमने आपके साथ कुछ ऐसी website भी शेर की है जिन पे आप काम करके अच्छी कासी कमाई कर सकते हो और वो भी घर बेटे तो दोस्तो हमारे वीडियोस रेगुलरली देखते रो हमारे वीडियोस को लाइक करो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करो जिसे आपको ऐसी valuable information घर बेटे मिलती रहेगी और आप अपने लाइफ में तरक्की कर सकते हो तो दोस्तो ये वीडियो में बस इतना इदा जल्दी मिलते हैं कुछ और important question के साथ कुछ और interesting knowledge के साथ अब तक के लिए Bye-bye दोस्तो Thank you very much